तो हमारा एपिसोड थ्री का पार्ट टू शुरू होता है और हम देखते हैं कि जो मास्टर टू था वो जो है होंग को लेकर एक लाइब्रेरी में आ गया था और ये लाइब्रेरी जो है फॉक्स क्लैन का था। वहाँ पर जितने सारे बुक थे उन सब बुक को देखकर होंग पूछता है कि ये सारे बुक तो बुद्धिस्ट बुक है, बुद्धिस्ट टेक्निक है। तो यह बात सुनकर मिस्टर टू बोलता है कि देखो कि हम लोग का जो फॉक्स क्लैन था वो जो है डाचन टेम्पल में रहता था झांगुआ में, लेकिन जब मिनिस्टर होंग ने डाचन टेम्पल को डिस्ट्रॉय कर दिया और मेरे ख्याल से यहाँ पर मिनिस्टर होंग जो है होंग का फादर है, ठीक है, और वहाँ का जितने भी बुक थे उन सबको हम लोग यहाँ पर लेके आ गए अपने पास। और फिर वो जो उसको दो बुक देता है तो उन दोनों बुक को देखकर होंग बोलता है कि ये दोनों बुक तो वाकई में बहुत ज़्यादा ही बेहतरीन है। तभी मिस्टर टुआ बोलता है कि अफसोस की बात यह है कि ये दोनों बुक बैन कर दिए गए हैं। तो हम देखते हैं कि होंग हैरान होता है, तभी वहाँ पर सॉन्ग आ जाती है, बोलती है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम इन लोग को प्रैक्टिस कर लोगे? नहीं। मिस्टर टू उसको रोकते हुए बोलता है कि नहीं, ये कहना चाहती है कि आपको जो पहले ये दोनों बुक पढ़ लेना चाहिए, उसके बाद आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। तो हमारा सीन चेंज होता है जहाँ पर हम देखते हैं कॉलर होते हैं उनको भी ताकतवर बनना पड़ता है, क्योंकि जो लाइफ एंड डेथ सिचुएशन कभी भी आ सकता है इस वर्ल्ड में, कुछ भी कभी भी आ सकता है। और फिर तभी हम देखते हैं कि वो जब प्रैक्टिस करने लगता है मार्शल आर्ट को, तो हम देखते हैं कि जब होंग प्रैक्टिस कर रहा था मार्शल आर्ट, तो हम देखते हैं कि वो जब मार्शल आर्ट प्रैक्टिस नहीं कर पा रहा था उसका हाथ बहुत ज़्यादा दुखने लगता है। तभी वहाँ पर सॉन्ग आ जाती है और बोलती है कि ब्रदर होंग, आपको जो मार्शल आर्ट अगर प्रैक्टिस करना है तो आपको जो किसी टीचर के अंदर रह के प्रैक्टिस करना चाहिए, क्योंकि इससे जो है आपका मार्शल आर्ट सीखने का चांस है वो बढ़ जाएगा। और आप मुझे ये बताइए कि आप आखिर में एम्परर को जाना ही क्यों चाहते हैं? तो ये बात सुनकर हम देखते हैं कि होंग जो है अपना पास्ट याद करने लगता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि जो बिंग यून थी वो फाइट के दौरान जो बहुत ज़्यादा घायल हो रखी थी और जब उसका बेटा यानी कि होंग उसको मेडिसिन खिला रहा था तभी वहाँ पर वही लड़की आ जाती है जिसका नाम भाव था, और वो जो उसके हाथ से मेडिसिन फेंक देती है और बोलती है कि आखिर में एक घटिया औरत को मेडिसिन देने का फ़ायदा ही क्या है। और हम देखते हैं कि बिंग यून का हालत बहुत ज़्यादा ख़राब था और होंग बहुत ज़्यादा उदास हो रखा था और रो रहा था। और फिर तभी हम देखते हैं हमारा सीन प्रेजेंट में आता है जहाँ पर होंग बोलता है कि अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो मैं जब कभी भी अपने मेंशन वापस नहीं जाऊँगा, क्योंकि वहाँ पर मेरे मदर का कोई भी इज्जत नहीं है। और एक बार मैं इस चीज़ में स्टॉप में आ जाता हूँ उसके बाद फिर मेरा मदर का मेमोरियल जो है मेरे मेंशन में बनने से कोई भी नहीं रोक सकता है और वहाँ पर प्रेयर मैं कर सकता हूँ।
और ये बात सुनकर हम देखते हैं कि सॉन्ग बहुत ज़्यादा उदास हो जाती है। तुम तो बहुत ज़्यादा ही मुसीबत में हो। बोलती है कि इसी कारण तुम यहाँ पर आए हो ताकि तुम जो है इस स्नोई पैलेस में प्रैक्टिस कर सको। तो ये बात सुनकर होंग बोलता है कि हाँ, कि उस मेंशन में रोज़ रोज़ बुली होने से अच्छा है कि मैं जो वहाँ ना रहूँ, कहीं रह के प्रैक्टिस करूँ मार्शल आर्ट का। और हम देखते हैं कि जो होंग था वो उदास होकर वहाँ से जाने लगता है और हम देखते हैं कि सॉन्ग भी उदास हो रखी थी और फिर वो अपना आप को देखते हुए बोलती है कि यार देखो, मेरा अभी ह्यूमन बॉडी अपीयर नहीं हुआ है, मैं अभी ह्यूमन बॉडी के फॉर्म में नहीं आया हूँ, इसलिए मुझे जो है ह्यूमन मार्शल आर्ट के बारे में कुछ भी पता नहीं है। तो और फिर तभी वो एक बुक उसको देते हुए बोलती है कि देखो, लेकिन तुम जो इमॉर्टलिटी को प्रैक्टिस कर सकते हो, जिसको प्रैक्टिस करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा तुमको। और फिर वो उसको बताने लगती है कि देखो, इमॉर्टलिटी में जो है तुम्हारा सोल तुम्हारे बॉडी से अलग हो जाता है। और फिर वो जो है उस बुक को उसको दे देती है। तो हम देखते हैं कि वो दोनों जो है उस बुक को पढ़ने लगते हैं, लेकिन तभी सॉन्ग थी वो जो है उस वो जो प्रैक्टिस करने लगती है, उसको दिखाती है कि देखो कैसे जो है इमॉर्टलिटी को प्रैक्टिस किया जाता है। तुम्हें सबसे पहले अपने माइंड को कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा और जो तुम्हारे आसपास साउंड है उस सबको भूल जाना पड़ेगा और तुम्हें जो अपने सोल पर कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा। तो तुम्हारा जो सोल है वो एक एनर्जी बॉल के फॉर्म में अपीयर हो जाएगा। उसके बाद तुम्हारा जो सोल है वो तुम्हारी बॉडी से अलग हो जाएगा और वो जो है उसको कल्टीवेशन लेवल और कैसे कल्टीवेशन करते हैं इसके बारे में बताने लगती है। तभी हम देखते हैं कि उस फॉक्स का जो सोल था वो उस बॉडी से अलग हो जाता है जो कि एक लड़की का सोल था। और फिर वो जो सॉन्ग को लेकर कहीं जाने लगती है, बोलती है कि मेरे पीछे आओ। और फिर तभी हम देखते हैं कि होंग जो है सॉन्ग का पीछा करते करते गुफा से बाहर आ जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि वो डीमन गर्ल जो है होंग को बताती है कि देखो, जब तुम्हारा सोल जो है तुम्हारा बॉडी से अलग हो जाएगा तो तुम उस सोल की मदद से जो थाउजेंड्स ऑफ माइल्स ट्रेवल कर सकते हो, लेकिन रात में, क्योंकि दिन में ये काम नहीं करता है। तो ये बात सुनकर होंग उससे पूछता है कि लेकिन ऐसा क्यों, दिन में क्या होता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि जो फॉक्स गर्ल थी वो जो है होंग को उठाने लगती है आसमान में, लेकिन हम देखते हैं कि होंग का बहुत ज़्यादा वजन होने के कारण वो दोनों जो है गिर जाते हैं, जहाँ पर होंग जो है फॉक्स डीमन के ऊपर गिरती है, जिससे उस फॉक्स डीमन को बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है। होंग उससे माफ़ी माँगता है तो वह फॉक्स डीमन बोलती है कि कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। वो फॉक्स गर्ल जो है उसको बताने लगती है कि कैसे जो कल्टीवेशन किया जाता है, कैसे हाई लेवल पर पहुंचा जाता है, और उसको जो सारे लेवल का भी ज्ञान देने लगती है। तभी वो बोलती है कि लेकिन मुझे ये भी यकीन है कि तुम इसको प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे। अब बोलती है कि मुझे तुम प्रोफेसर सॉन्ग करके बोलो। तो हम देखते हैं कि होंग जो है उसको बोलता है कि प्रोफेसर सॉन्ग। तो हम देखते हैं कि वो फॉक्स गर्ल बहुत ज़्यादा खुश होने लगती है। तभी वो बोलती है कि ठीक है, आज से मैं तुम्हें बताती हूँ। और बोलती है कि देखो, सबसे पहला स्टेप यह होता है कि तुम्हें जो अपने सोल को कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा। और फिर वो जो उसको अपने हाथ का पोजीशन, अपने माइंड का पोजीशन और कैसे कॉन्सेंट्रेट किया जाता है, कौन सा पोजीशन में, वो सब उसको बताने लगती है। बोलती है कि मुझे इस चीज़ को करने में तीन साल से ऊपर का समय लगा था। तो ये सब बात सुनकर हम देखते हैं कि जो होंग था वो अपने मन में सोचते हुए बोलता है कि लेकिन मेरी मदर ने तो कुछ और ही कहा था। और फिर हम देखते हैं कि वो जो है फॉक्स गर्ल के बताए हुए रास्ते को गलत साबित करने लगता है। तो ये देखकर वो फॉक्स गर्ल बोलती है कि आखिर में तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुआ कि तुम्हें जो कुछ पता भी नहीं है और तुम अपने टीचर से ही सवाल कर रही हो।
आखिर में तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हो गया? तो होंग बोलता है कि देखो मैं जो एक स्कॉलर हूँ तो मुझे पता है कि क्या करना है और मेरे पास मेरा खुद का रास्ता है इस चीज़ को डिसाइड करने के लिए। तो हम देखते हैं कि वो फॉक्स गर्ल गुस्सा हो जाती है, तभी हमारा सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि जो मेन कैरेक्टर होंग था वो जो एक पेपर पर कुछ लिख रहा था और हमें पता चलता है कि उस पर लिखा हुआ था साइलेंस। और फिर तभी हम देखते हैं कि वो जो प्रैक्टिस करते हुए साइलेंस साइलेंस बोल रहा था और फिर तभी हम देखते हैं कि उसको फोरहेड में एक एनर्जी ग्लो होने लगता है और कुछ देर बाद वो एनर्जी जो है बहुत ज़्यादा एनर्जी बॉल में कन्वर्ट हो जाता है और उसके चारों तरफ घूमने लगता है। और फिर तभी हम देखते हैं कि वो जो है अपने माइंड वाले वर्ल्ड में पहुंच गया था, जहाँ पर जहाँ पर हम देखते हैं कि उस पगोड़ा के ऊपर उसकी मदर और लिटिल होंग भी वहाँ पर था। लेकिन तभी हम देखते हैं कि जो प्रेजेंट का होंग था वो भी वहाँ पर आ जाता है और फिर वह ये देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होता है उस प्लेस को देखकर। और फिर तभी हम देखते हैं कि हमें जो ओवर वर्ल्ड का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि होंग का जो सोल था वो अपने बॉडी को छोड़कर घूम रहा था। तो ये सब चीज़ देखकर वो फॉक्स गर्ल थी वो बहुत ज़्यादा हैरान होने लगती है, क्योंकि उसको यकीन नहीं हो रहा था कि कोई बंदा इतना जल्दी इमोर्टलिटी को प्रैक्टिस कर सकता है। और फिर तभी हम देखते हैं कि वो जब वहाँ पर उदास होकर सो जाती है, लेकिन तभी वहाँ पर एक हवा आता है और जो होंग का सोल था वो जो उस हवा में बहने लगता है। तो देखकर होंग जो जोर जोर से चिल्लाने लगता है कि मदद करो मदद करो। तो हम देखते हैं कि वो फॉक्स गर्ल जो है अपने सोल को उसको मदद करने के लिए भेज देती है और वो जो उस होंग के सोल को उसके बॉडी में ट्रांसफ़र कर देता है। और फिर तभी हम देखते हैं कि जब होंग को होश आता है तो वो बहुत ज़्यादा ही डरा हुआ था, क्योंकि उसको जो इतना ख़राब एक्सपीरियंस मिला था उसका हालत ख़राब हो रखा था। तभी वो फॉक्स गर्ल बोलती है कि अभी तुमने फ़िलहाल ही सोल को बॉडी से अलग करने का प्रैक्टिस शुरू किया है, तो तुम्हें इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए और तुम्हें संभल के इस टेक्निक को परफॉर्म करना चाहिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर नहीं होती तो तुम अभी मारे जाते, तुम्हारा सोल कहाँ पर होता तुम लोग को पता भी नहीं चलता। तो हम देखते हैं कि होंग बोलता है कि हाँ तुम्हारा बात सही है, लेकिन मेरे ख्याल से इस बुक में लिखा होगा कि इस सोल को जो है कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि जब हम लोग का सोल अलग होता है तो हम लोग जो है कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो ये सब बात सुनकर वो फॉक्स गर्ल बोलती है कि आखिर में तुम्हें यह सब पता कैसे चल जाता है। होंग बोलता है कि ऑफकोर्स मैं जो एक स्कॉलर हूँ, फिलोसॉफी ज़्यादा समझ में आता है अच्छे तरीका से तुम लोग के मामले में भी। और वो जो अपना तारीफ करने लगता है। तभी हम देखते हैं कि वो फॉक्स डीमन जो है फर्नेस को लेके आती है और उसमें जो है अगरबत्ती जलाती है और बोलती है कि अब तुम ट्राई करो, हो सकता है कि इस बार तुम्हारा सोल जो है तुम्हारे कंट्रोल में रहे। तो हम देखते हैं कि जैसे ही उस अगरबत्ती का सुगंध होंग के शरीर में जाता है वो जो अपना बॉडी को छोड़ देता है और उसका सोल जो है फिर से फ्री हो जाता है। तो हम देखते हैं कि इस बार सॉन्ग का बॉडी उसके कंट्रोल में था और वो बोल रहा था कि इसमें कोई भी शक नहीं है कि गॉड पैलेस जो है इस तरह के अगरबत्तियों को बहुत ज़्यादा ही पसंद करता है। और फिर तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर वो फॉक्स गर्ल भी अपने सोल के फॉर्म में आ गई थी, ह्यूमन बॉडी के फॉर्म में। तो उसको देखकर होंग बोलता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। तो वो फॉक्स गर्ल बोलती है कि देखो तीन मंथ लगाया इस चीज़ को प्रैक्टिस करने में, तब जाके मैं मास्टर कर पाई, लेकिन तुमने तो इतना जल्दी कर लिया, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा जलन हो रहा है, इसलिए मैं तुम्हें दिखाना चाहती हूँ कि हाँ मैं भी ऐसा कर सकती हूँ। तभी हमारा सीन चेंज होता है और हम जो है उस केव के बाहर का देखते हैं जहाँ पर सुबह हो गया था। तो वो देखकर वो फॉक्स गर्ल बोलती है होंग को कि तुम्हें जो अब अपने बॉडी में वापस आ जाना चाहिए, क्योंकि अब सुबह हो चुकी है और अब जो बहुत ज़्यादा ही आंधी तूफान आने वाले हैं, कभी भी आ सकते हैं और कभी भी तेज़ हवा चल सकता है, तो तुम्हें जो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकता है। तो हम देखते हैं कि होंग जो है वापस अपने बॉडी में आ जाता है। वो अपने बॉडी में आते हुए बोलता है कि इसमें कोई भी शक नहीं है कि जब मैं बच्चा था तो मेरी माँ मुझसे कहती थी कि मुझे जो है हमेशा बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, इसलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं जो बहुत ज़्यादा स्टडी करूँगा, इसलिए मैं जो है पगोड़ा को अपने स्पिरिचुअल वर्ल्ड में महसूस कर सकता हूँ। तो ये बात सुनकर वो फॉक्स गर्ल बोलती है कि अच्छा, इसी के कारण जो है हम लोग को आंटी यान फई ने कहा था कि हम लोग को तुम्हारे साथ स्टडी करना होगा। और फिर तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर सीन चेंज होता है और हम कुछ उल्फ्स को देखते हैं जो कि कहीं भाग रहे थे और उनके पीछे जो है कुछ कुछ घुड़सवार भी उनका पीछा कर रहे थे। और इसी के साथ हमारा ऑफिशियल एपिसोड थ्री यहीं पर ख़त्म होता है।